और लेकर आई हूँ आपके लिए इस कहानी का अगला अपिसोड वो पहले इसलिए शान थी क्योंकि मामले का उस पर कोई असर नहीं पड़ा था अगर वो पोजीशन अब बदल गई थी और देविका का भी इस मामले से चुड़ा आप हो गया था तरोश ने अपना गलासाफ क जाएका देविका ने एक बाडल बाहर निकाली और उसने वो तनुष को दी उसने का इसके पूरे शरीर पर डाल दो तनुष ने अपना सर हां मेहलाया और उसने जाकर वो पाउडर प्रनफ के शरीर पर जड़क दिया वालक जपक पे ही वो लाश धीरे धीरे करके वाइट खत्म हो गया था आधित ने रूम में से लेकर प्रनफ की गुरुकुल की युनिफॉर्म पहन ली थी और वो सब साथ ही जैसे आए थे वैसे ही चले कर अगले सुगा बैटल टूनामेंट के अगले राउंड के मैच शुरू हुए और कई गुरुकुलों के शिशे बैटल की देर से आ रहा था और उसकी बातों से ऐसा लग रहा था जैसे वो आज की कॉंपटिशन में इसा नहीं लेगा जब उन्ने याद आया कि आज प्रनफ का फिरोधी कौन है तो फिर उन यूद्स ने हार माली और वो वहां से चले गए वो सोच रहे थे कि प्रनफ ने जरूर र लगे थे बैटल के स्टेज के एरिया में अब ही काफी शूर हो रहा था अकर जैसे ही एक इंसान पहले मैदान के दर्वाजे पर आया तो वहां पर पूरी तरे से शांती जा गई थी उन सब की नजरों ने मुड़कर कार्टिक को वहां पर आते वे देखा कुछ लोगों ने कि उसको वैसे भी लड़ना नहीं है तो फिर यह यहां पर आया क्यों है क्या आज इसका सामना प्रणफ से नहीं होना है कुछ यूट्स ने तेज आवाज में कहा ये सही है मैं खलरात प्रणफ के साथ ड्रिंक कर रहा था और उसने हमसे ओलिदी कहा था कि वह आज नहीं गई थी जिनते थोकर कार्टिक को वहाँ पर आते भी देख रही थी मैं जजज अभी शुरू भी नहीं हुए थे और कार्टिक पर उलिडी सब का ध्यान था सब की नजरे उस पर टिकी होई थी मगर वो अब भी धीरे धीरे चल कर वहाँ पर आ रहा था अगर उस पर पढ़ कुछ शब्द कहने पर हासल हो जाता है उनकी तोन काफी एशा से भड़ी होई थी वहनों कार्टिक को देखकर जोर-जोर से खुस्पुझा रहे थे उनके आवाज इतनी तेज थी कि उनके पास खड़े लोग साफ-साफ उन लोगों को कार्टिक के लग के बारे में के बाद टूनामेंट फाइनली शुरू हो गया था और पहले बैट से ही बैटल स्टेट से लड़ाईयों की आवाज इन सनाई देनी लगी थी यूद्स अपनी पूरी क्षमता दिखाने के लिए लड़ रहे थे वो उमीद कर रहे थे कि उनको टूनामेंट में कोई जग मिल अचा है एक यूद जो कि मंत्रा गुरकुल के लोगों से काफी फामिलियर था वो आकर अवनी के बराबर में खड़ा हो गया वह बात गुस्से में लग रहा था और इसने कहा अवनी क्या आपको नहीं लगता है कि लड़का कुछ जाद ही कर रहा है उसने इतना घिनोना काम नहीं थी वो सहस्त्र जीव लगर की राजाप की बेडी भी थी जिसकी बज़े से उसके स्टेटिस और पोजीशन की तुलना बहुत कम लोगों से होती थी नाचुरल ही अवनी जंग के मैदान में जीतने के लिए सबकी फेवरेट थी हाला कि अवनी के अलाबा एक और शेश बैटल टूनामिंट के रूसका जरूर उलंग हनों का अगर मुझे लगता है कि हाव ऐसे च्रेक्टर के लोगों को उनके मनसूबों में कावियाब नहीं होने दोगे और मुझे लगता है कि हभी ज़रूर इन लोगों को इनकी जगा दोगे यह कहा जा सकता था कि अवनी के प्राबा बहाँ पर कोई और नहीं था जो राजकुमार की अथारटी के खलाफ जाने के हिम्मत कर सके। बहाँ पर सब बस ये दूआ कर रहे थे कि कार्टिक का जल्द ही जंग में अवनी से सामना हो जाए और अवनी के उसको हराने पर वो राहत की सांस लेंगे। अगरी ने अपनी जीब को अपनी दादों की बीच में दबा लिया था, वो उस यूद से कुछ नहीं कहना चाहती थी, वो उसमें काफी हैरान महसूस कर रही थी, उसने अपने कदमों को थोड़ा पीछे कर लिया था, बगर उसकी नजरें कार्टिक पर ही टिकी होई थी, उसक ऐसा की सोचाई था, ऐसा एक बार फिर हो गया, कार्टिक ने अपनी नजरों को नीजे किया और उसकी चेहरे पर मुस्कान आ गई थी, जैसे कि वो किसी चीज़ का अंदाजा लगा रहा था, जब उसने नाम पुकारते वे सुना, तो उसने ऊपर देखा, और वो चल कर कार्टिक को अपने साथ स्टेच पर खड़ा दिखा, उसने जब कार्टिक के पहले विरोधियों के मैट से पहले सरेंडर कर लेने के बारे में सोच चा, थो उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई थी, वो अपने दिल में अच्छे से जानता था, और भले ही वो अपने मन के खया जो पहले से होता आया है, और वो जल्दी से एक घंटी की लिमिट खत्म होने का इंतिजार कर रहे थे, वो चाहते थे कि समय जल्दी जल्दी बीच जाये, ताकि वो अगली मैच की तरफ पढ़ें, सेकंड्स मिनिट्स में बीच रहे थे, और बहाँ पर सब काफी उताफले ह रहे थे, लोग अब स्टेश पर अकेले खड़े कार्तिक को नहीं देख रहे थे, और अगली मैच के कंटेस्रेंट्स अपने मैच की तयाली कर रहे थे, अनाउंसर टाइम देख रहा था, और समय खत्म होने में, जाना समय नहीं बचा था, वो खुत को रोप नहीं बाया, औ उसके अपना मूँ कोल कर का, कार्तिक, मुझे लगता है कि प्रनफ भी आच नहीं आएगा, मुझे लगता है हमें अगली मैच की तरफ बढ़ना चाहिए, उसका मतलब ये था कि कार्तिक अपना दिखावा बंद कर दे, और बागी लोगों का भी समय खराप ना करे, कार्तिक व्यांच की होने का डर नहीं होता, तो भीर कार्तिक उजबर्दस्ती बहां से निकाल देती, हालकि अचानक से शोर शराबे की बीच एक इंसान अचानक से मैदान की दर्वाजे पर आया, उससे लोग अंजान नहीं थे, वो प्रनफ था, जो कि उस दिन कार्तिक का विरो थी प्रनफ उस सवालों से भरी नजरों से देख रहे थे, उनको अपनी नजरों पर विश्वास नहीं हो रहा था, प्रनफ चलकर बैटल स्टेज के बीच में गया, अंतिनत नजरे उस पर टिकी होई थी, वो कार्तिक ने अचानक से कहा, अब हम शुरू कर सकते हैं, अनान सर अ प्रनफ के शब्स उनकर अनाउंसर हैरान रहे था, और उसके चेहरे का रंग उड़ गया था, उसके प्रनफ और कार्तिक को देखने के लिए अपना सर खुमाया, उसका चेहरा अब भी शौक से बरावा था, बहाँ पर मौझूद सब शेश हैरान रहे थे, उन्होंने पहले यहां पर क्यों आया है, और वो मैच में कार्तिक के साथ लड़ना भी जाता है, उस समय सब काफी कनफ्यूस्ड हो गया थे, अब जब ऐसा है तो फिर तुम शुरू कर सकते हो, अनाउंसर पीछे साइड में हण किया, और वो काफी कनफ्यूस्ड था, बैटल स्टेज के यह शो बहुत अच्छा होने वाला है, मैं तो यही कह रहा था, कोई एक दिन आकर कार्तिक को सबक जरूर सिखाएगा, यह बच्चा यह कहकर कि समय भी खत्म नहीं हुआ है, को काफी हिम्मत वाला दिखा रहा था, अब इसको कहते हैं, अपने खुद के पैर पे कुल हाली मा इसका यह मतलब नहीं था, कि मों कार्तिक को मार खाते हुए देकर enjoy नहीं कर सकते थे, कार्तिक प्रणफ के आगे काफी कमजोर लख रहा था, एक नजर देखकर यह साफ था कि उनमें जादा strong कौन था, सब कार्तिक को पीटते हुए देखने के लिए उतसो थे, अब जब घं हरी शक्ति को देखकर सब की नजरें चौन दे आ गए थी, हरी शक्ति? यह कैसे possible है? क्राउड में सब शौक दर हैरान रहे थे, सबको अपनी नजरों पर विश्वास नहीं हो रहा था, और वो उस बज़े के शरीर से निकलती हरी चमक को देख रहे थे, एक 19 साल के लड़के इतनी देशनी कि वो कुछ देख भी नहीं पा रहे थे, वो सब बस हरी शक्ति की चमक को तेज रफ़तार से प्रनफ की तरफ जाते हुए देख रहे थे, वो समय सब के मूबन थे, कार्टिक ने अपनी पावर दिखाई थी और इससे उसने सब के जहरे पर जोड़ दार तमा नहीं कह सकता था कि कार्टिक ने कमजोर होने की बज़ा से चुक्के से अपने विरोधी को जबर्दस्ती मैं से बाहर करा दिया है, वो जो देख पा रही थे, उससे वहाँ पर ऐसा कोई शिश नहीं था, जो तो उससे भी कम होंगे, जंग पलक छपकते ही खत्म हो गए, और इन शक्ती हारी शक्ती के आगे कुछ भी नहीं थी, ये देखकर कि सब अपने शौक से बाहर आ रहे थे, प्रणव चुकि इस सेज़ पर खड़ा था, उसको अचानक से कार्टिक ने लात मारी, वो उड़कर बैटल स्टेज के कोने में गर गया, कार्टिक ने सिर्फ एक वा कि अच्व मेरे दानक से कि अच्व चुक पादी के कार्टिक ने सिर्फ एक ने सिर्फ भी आपर कार्टिक वा रहे रहे थे इंगे के वाझे थे एक पाधि.